Hello everyone, welcome to learning science. आज का हमारा टॉपिक है efficiency of half wave rectifier. आज हम देखेंगे efficiency of half wave rectifier क्या होता है और उसको हम ईटा के साथ डिनोट करते हैं। तो सबसे पहले हम न्यूमेरिकल को करेंगे कॉपी पर। टॉपिक का नाम लिखते हैं जो कि है efficiency of half wave rectifier eta. जो half wave rectifier का एफिशिएंसी होता है वो होता है हमारा रेशियो डीसी आउटपुट पावर, जिसको हम पीडीसी से डिनोट करते हैं, टू एसी आउटपुट पावर के। जो हमारा पावर होगा डीसी आउटपुट वाला और जो हमारा एसी आउटपुट वाला पावर होगा उसके रेशियो को, उसके डिवीजन को हम कहते हैं efficiency of half wave rectifier. और ये जो ईटा है वो हमारा बराबर होता है P D C divided by P A C के। पी डी सी हमारा बराबर होगा I M divided by pi R L के, I am divided by pi का स्क्वायर होगा, ठीक है। और पी ए सी हमारा बराबर होगा I am divided by two का square R F plus R L के। यहाँ पर जो हमारा करंट है वो I D C वाला है और ये है हमारा I R M S वाला करंट। इसमें सिर्फ लोड रेजिस्टेंस है, इसमें फॉरवर्ड बायस्ड का भी रेजिस्टेंस हमें देखने को मिलेगा। तो यही डिफरेंस है, आपको याद रखना है। पावर जो है वो करंट का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस के बराबर होता है। डीसी में करंट आईडीसी ही होगा, ठीक है, और रेजिस्टेंस सिर्फ लोड रेजिस्टेंस वाला ही रेजिस्टेंस हमें देखने को मिलेगा, जबकि एसी में हमें फॉरवर्ड बायस का भी रेजिस्टेंस, क्योंकि एसी फॉरवर्ड बायस से पास होता है और लोड रेजिस्टेंस दोनों को हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ईटा जो है वो P D C divided by P A C के बराबर होता है। पी डी सी का वैल्यू यहाँ पर दिया है, उसको हमें लिखना है, इनटू पी ए सी का वैल्यू जो है वो यहाँ पर दिया है, उसको हमें लिखना है, लेकिन इनटू किया है डिवीजन को, ठीक है। तो नीचे वाला टर्म ऊपर आ जाएगा और ऊपर वाला टर्म नीचे आ जाएगा, तो हमें मिलेगा I M square divided by pi square, फिर हमें लिखना है आर एल, फिर हमें करना है इनटू टू का स्क्वायर होता है फोर, I am का स्क्वायर हमें लिखना है, फिर उसके बाद लिखना है one divided by R F plus R L. I M का स्क्वायर जो है वो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यहाँ पर फोर डिवाइडेड बाय पाई का स्क्वायर और आएगा R L divided by R F plus R L. अब पाई का वैल्यू हम पुट करेंगे, उसका स्क्वायर करेंगे और उसको फोर से डिवाइड जब हम करेंगे तो हमें मिलेगा ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो सिक्स। तो उसको हमें लिखना है, इसका वैल्यू हमें लिखना है।
फिर लिखना है आर एल, फिर यहाँ पर जो आर एल है उसको हम ब्रैकेट के बाहर निकालेंगे, ब्रैकेट के अंदर बचेगा R F divided by R L plus one. ठीक है, आर एल को अगर हम अंदर लेकर जाएंगे तो आर एल और R L cancel, R F और यहाँ पर वन से इंटू करेंगे तो आर एल आएगा। ऊपर वाला आर एल से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यहाँ पर zero point four zero six one divided by R F plus R L. अब ये जो आर एफ है वो बहुत ही छोटा होता है आर एल से, तो ईटा हमारा zero point four zero six के बराबर आएगा। ये जो टर्म है वो बहुत ही छोटा है, ये जो है एक बिग टर्म है। ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, छोटे नंबर को अगर हम किसी बड़े नंबर से डिवाइड करेंगे तो हमें बहुत ही छोटा नंबर मिलेगा। जैसे कि टू को सेवन के साथ डिवाइड करेंगे तो छोटा नंबर मिलेगा, तो इस नंबर को हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं, तो मिलेगा या हमें यहाँ पर zero point four zero six. तो ईटा जो है अगर हम परसेंटेज में निकालें तो 40.6% आएगा। ठीक है, परसेंटेज में निकालेंगे तो 40.6% आएगा। बुक में हम देखते हैं efficiency of half wave rectifier eta यहाँ पर लिखा है। जो बेसिक फंक्शन होता है rectifier का वो dc आउटपुट देना होता है। ठीक है, जो एफिशिएंसी है rectifier का वो हमें कैसे मिलेगा, dc आउटपुट पावर को डिवाइड करना है a.c पावर सप्लाई से। तो ईटा जो है वो P D C divided by P A C के बराबर होगा और यही हमें बताएगा कि कितना dc हमें मिलेगा एफिशिएंसी। ठीक है, I am जो है वो पीक वैल्यू करंट है, आर एफ जो है वो रेजिस्टेंस है पी एन जंक्शन डायोड का, तो पी डी सी जो है वो I am divided by pi square R L के बराबर होगा और पी ए सी जो है वो I am divided by two square R F plus R L के बराबर होगा। फिर हम लिखेंगे ईटा, ईटा जो है वो P D C, P D C का वैल्यू लिखना है, डिवाइडेड बाय पी ए सी के बराबर होगा इस वाले वैल्यू के। इसको हमें उल्टा लिखना है जब हम इंटू करेंगे। ठीक है, जो चीजें कैंसिल होती है कैंसिल करना है, तो ये वाला टर्म बचेगा four divided by pi square zero point four zero six आएगा। आर एल जब हम कॉमन बाहर निकालेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, one divided by R F plus R L plus one बचेगा। ठीक है, अब आर एफ जो है वो बहुत ही छोटा होता है आर एल से, तो इसको हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। ईटा हमारा zero point four zero six आएगा। परसेंटेज में अगर हम लिखना चाहते हैं तो 40.6% आएगा, इंटू हंड्रेड कर देना है तो 40.6% हमें मिलेगा zero point four zero six को। तो यही है आज का हमारा टॉपिक जिसका नाम है efficiency of half wave rectifier. और यहाँ पर हमने पावर का यूज़ किया है और पावर का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस। तो अगर हम जो बाहर पावर निकलता है आउटपुट और इनपुट पावर को डिवाइड कर दे तो हमें एफिशिएंसी पता लग जाएगा कि कितना आउटपुट पावर मिलेगा। तो यही है आज का हमारा टॉपिक। Thanks for watching.